Welcome back to our channel dear student, मैं देवेंद्र आपका इस चैनल the online basta में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज का वीडियो हमारा NMMS 2022 का रहने वाला है। इसमें आज हम MAT का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। स्टूडेंट, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि इसमें पूर्णांक 100 मार्क्स का होगा और 120 मिनट का टाइम रहेगा, जो कि मेरे हिसाब से MAT के लिए थोड़ा सा कम समय हो गया है। अगर आप बहुत अच्छी प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो आपको ये समय थोड़ा कम पड़ सकता है, तो इसलिए आप MAT की बहुत अच्छे से तैयारी करें। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा पहला प्रश्न रहा। इसमें सबसे पहले पहले प्रश्न के लिए निर्देश हैं। निर्देश प्रश्न संख्या 1 से 10 तक के लिए हैं। मैंने ये सारे निर्देश अच्छे से पढ़ लिए हैं। आप भी निर्देशों को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे जिससे कि आप प्रश्न संख्या एक से एक से दस तक अच्छे से कर सकें। तो चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 1 है कि धुआं का जो संबंध प्रदूषण से है, तो युद्ध का वही संबंध किससे है? तो युद्ध का वही संबंध विध्वंस, शांति, संधि, विजय। तो युद्ध का वही संबंध किससे होगा? विध्वंस से, डिस्ट्रक्शन से होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, question number 2, P R L N का जो संबंध एक्स जेड टी वी से है, तो जे एल एफ एच का वही संबंध किससे होगा? तो 2 का जो राइट आंसर रहेगा वो तो रहेगा डी। इसका डी राइट आंसर है। अब डी राइट आंसर कैसे हुआ, मैंने आपके लिए सॉल्यूशन दे रखा है, आप इसमें से देख के समझ सकते हैं कि डी कैसे हुआ। तो ये देखिए, पी का एक्स से क्या संबंध है, प्लस एट हो गया। मैंने स्टूडेंट पहले भी आपको इससे बताया था कि इस जब भी आप MAT सॉल्व करें तो ए को 1 मानेंगे और जेड को 26 मानेंगे। सबसे पहले आपको ये याद रखना है, ठीक है। आपको ये याद है तो आधी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हुई। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि जो P में अगर प्लस एट करेंगे तो X आता है, R में प्लस एट, Z, L में प्लस एट, T, N में प्लस एट, V। तो वैसे J में अगर प्लस एट करेंगे तो R आएगा, L में प्लस एट करेंगे तो T आएगा, F में प्लस एट करेंगे तो N आएगा, H में प्लस एट करेंगे तो P आएगा। तो इसलिए ये वाला D वाला हमारा राइट आंसर रहेगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारे चित्रात्मक होंगे, ठीक है। इसमें फिगर दे रखे हैं, आपको फिगर सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 3 में देख लेते हैं कि जो ये ट्रायंगल है इसका जो संबंध इससे है तो इस फिगर का वही संबंध किससे होगा। तो 3 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी। बी क्यों हुआ? अभी देखिए ये जो ट्रायंगल था ये उल्टा हो गया ऑलमोस्ट, और यहाँ पे ब्लैक शैडो आ गया, तो ये भी यहाँ उल्टा हो जाएगा और जो नीचे वाला हिस्सा है उस पर शैडो आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए बी क्या होगा, राइट आंसर रहेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है जो इस फिगर का जो रिलेशन इस फिगर से है तो इस फिगर का वही रिलेशन किस फिगर से होगा। आप ये देखिए, ये रोटेट हो रहे हैं, ये इधर को था फिर इधर को घूम गया क्लॉकवाइज, और ये इधर को होगा तो ये भी क्लॉकवाइज घूम जाएगा। तो फोर का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, बी इसका राइट आंसर रहेगा। डॉट इसमें है, इसमें नहीं, तो इसमें है, इसमें नहीं है, तो बी इसका राइट आंसर रहने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। ट्वेंटी सिक्स थर्टीन एटी, तो व्हाट नेक्स्ट, यहाँ पे क्या आएगा। तो आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी सिक्स का थर्टीन से क्या रिलेशन है, इसमें अपॉन टू करेंगे, इसमें दो का भाग देंगे तो थर्टीन आएगा। तो वैसे एट्टी में अगर दो का भाग देंगे तो आंसर क्या आएगा, फोर्टी आएगा। ठीक है, बहुत आसान प्रश्न था, इसलिए जो बी वाला है वो राइट आंसर रहने वाला है, बी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम, मैं साफ कर लें, हाँ, जो ट्वेंटी का जो रिलेशन इलेवन से है तो वन हंड्रेड टू का वही रिलेशन किससे होगा। ठीक है, तो आप ये देख लीजिए, इसमें जो रिलेशन रहेगा वो रहेगा सिक्स का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा फिफ्टी टू। I hope कि आपने यहाँ देख ही लिया है कि कैसे करके फिफ्टी टू रहेगा। ट्वेंटी ट्वेंटी कैसे आया, इलेवन टू जा और उसमें माइनस टू, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और उसमें माइनस टू, तो ट्वेंटी आया। तो फिफ्टी टू जा one hundred four, one hundred, one hundred four में माइनस टू किया तो वन हंड्रेड टू आ गया। तो इसलिए यहाँ पे जो आंसर है वो फिफ्टी टू रहने वाला है। ठीक है, फिफ्टी टू इसका सही आंसर होगा, right answer is fifty two. Question number seven देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाँ क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। वयस्क का जो रिलेशन शिशु से है तो फूल का वही रिलेशन किससे है, बीज, कली, फल या पौधा। तो इसका जो, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी, कली, बड से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। भोजन का जो रिलेशन पेट से है तो ईंधन का वही रिलेशन किससे है, तो ईंधन का वही रिलेशन किससे हो, होगा। भोजन पेट में पच जाता है तो ईंधन या फ्यूल कहाँ कंज्यूम होता है, तो वो इंजन में कंज्यूम होता है। ठीक है, तो एट का जो राइट आंसर होगा वो होगा ए। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पे देख लीजिए, ये ट्रायंगल है और यहाँ पे ये स्क्वायर बन गया। ठीक है, लेकिन इसके अंदर की जो लाइनें हैं वो फोर से थ्री हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे टू है तो स्वाभाविक सी बात है कि अब जो इसका आंसर होगा उसमें लाइनें वन होगी। ठीक है, ए या डी में से कोई एक होगा, लेकिन इसकी जो बाहर की भुजाएं भी बढ़ रही हैं, ये देखो तीन त्रिभुज से चतुर्भुज हो गया, ये वर्ग हो गया, तो इसके पांच भुजाएं हैं, तो अब स्वाभाविक सी बात है कि ये भुजाएं बढ़ जाएंगी, अब छह भुजाओं वाला हो जाएगा, तो इसलिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ए। ठीक है, ए इसका नाइन का ए राइट रहेगा।
क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में क्वेश्चन नंबर टेन जो सेवन का जो रिलेशन फोर्टी टू से है तो वही नाइन का रिलेशन किससे होगा? तो इसका मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ। टेन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी। इसको आप स्वयं करेंगे, ठीक है। बहुत सरल सा प्रश्न है, इसको स्वयं करेंगे। अगर नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है, फिर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आप इसको स्वयं करेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन से ट्वेंटी वन के लिए देख लेते हैं। इसमें निम्न प्रश्नों में अंकों, अक्षरों, आकृतियों की श्रृंखला दी गई है जो कि किसी तर्क पर आधारित है। उस तर्क को समझकर दिए हुए विकल्पों में से लुप्त पद को चुनिए। आपको जो मिसिंग अल्टरनेट नंबर दे रखे हैं उनमें से चूज करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सबसे पहले हम इलेवन देख लेते हैं। H D A Y X X Y और लास्ट में जो मिसिंग है ये क्या होगा? तो इलेवन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी ए। ए कैसे आया? अभी देखिए, देखिए एच में माइनस फोर किया तो डी, डी में माइनस थ्री किया तो ए, ए में माइनस टू किया तो वाई, वाई में माइनस वन किया तो एक्स और इसमें जीरो, फिर minus one Y minus two A, ठीक है। ये सीरीज ऐसे करके बढ़ जा रही, four three two one zero one two three four करके ऐसे करके बढ़ेगी। तो इसका जो इलेवन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हम ट्वेल्व देख लेते हैं। Question number twelve, K M five I P eight G S eleven E B fourteen. तो नेक्स्ट क्या, जो what next क्या, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, सी वाई सेवनटीन। अब सी वाई सेवनटीन कैसे रहेगा, मैं आपको complete solution बता के बताता हूँ, ठीक है। जो सी वाई सेवनटीन रहेगा वो ऐसे रहेगा, के एम फाइव, ठीक है। के का जो हम पहले पहले वाले अक्षर का देख लेते हैं, के का जो पहले मैं साफ कर लेता हूँ, हाँ, के का जो रिलेशन आई से है तो माइनस टू करेंगे, ठीक है। आई में माइनस टू करेंगे तो जी, जी में माइनस टू करेंगे तो ई, ई में माइनस टू करेंगे तो सी, तो सी इसलिए आया, क्लियर हो गया। एम में प्लस थ्री करेंगे तो पी, पी में प्लस थ्री करेंगे तो एस, एस में प्लस थ्री करेंगे तो वी, वी में प्लस थ्री करेंगे तो वाई, ये भी आपका क्लियर हो गया। अब फाइव का जो नंबर है उनको देख लेते हैं। फाइव में प्लस थ्री करेंगे तो एट, एट में प्लस थ्री करेंगे तो इलेवन, इलेवन में प्लस थ्री करेंगे तो फोर्टीन, फोर्टीन में प्लस थ्री करेंगे तो सेवनटीन। तो इसलिए C Y seventeen right answer रहेगा, ठीक है। इस सीरीज का जो पैटर्न है वो इस प्रकार का है, ठीक है। I hope कि आपको ये प्रश्न भी समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर हम थर्टीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या है, सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि यहाँ पे टू, टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद जो यहाँ पे जो भी नंबर आएगा वो फाइव होगा क्योंकि ये सिक्स है, ठीक है। तो ए वाला तो है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि इसमें फोर है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, सी।
अब सी कैसे रहेगा देख लेते हैं, ठीक है, ये है, आप इसमें पीछे वाले नंबर पकड़िए सिर्फ, बी में प्लस टू करेंगे तो डी, एफ में प्लस टू करेंगे तो एच, के में प्लस टू करेंगे तो एम, तो इसलिए ये रहने वाला है। तो क्यू में प्लस टू करेंगे तो एस, तो इसलिए ये राइट आंसर रहेगा, ठीक है, सी वाला इसलिए राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है six twelve twenty one question mark और फोर्टी एट। तो इसका फोर्टीन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, थर्टी थ्री। अब थर्टी थ्री कैसे रहेगा देख लेते हैं, इसका solution भी हम जल्दी से देख लेते हैं। तो सिक्स में प्लस सिक्स करेंगे तो ट्वेल्व, इन दोनों के बीच का डिफरेंट है नाइन, इन दोनों के बीच का डिफरेंट ट्वेल्व, इन दोनों के बीच का डिफरेंट फिफ्टीन। सीरीज क्या बन रही है, plus three plus three plus three करके बन रही है, तो इसलिए थर्टी थ्री क्या होगा, राइट आंसर रहेगा। फोर्टीन, I hope कि आपको फोर्टीन क्वेश्चन समझ में आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर हम फिफ्टीन देख लेते हैं। टू हंड्रेड मैं साफ कर लेता हूँ, हाँ, two hundred fifty six, eighty one, sixty four, twenty seven, sixteen, nine, four. तो what next, यहाँ पे क्या आएगा, तो फिफ्टीन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, यहाँ पे आएगा थ्री। कैसे आएगा थ्री, ये देख लीजिए, ये हमारा complete solution है, आप इसको देख सकते हैं। टू हंड्रेड अगर हम डिवाइड करेंगे तो इस साइड से चलेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे तो इस साइड से चलेंगे, ठीक है। तो अगर हम टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स में फोर से डिवाइड करते हैं तो सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में फोर से डिवाइड किया तो सिक्सटीन, सिक्सटीन में फोर से डिवाइड किया तो फोर। वैसे ही एटी वन में थ्री से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में थ्री से डिवाइड करेंगे तो नाइन, और नाइन में थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री, ठीक है। आप अगर इधर को चलना चाह रहे हैं, इधर से इधर को चलना चाह रहे हैं तो मल्टीप्लाई करते जाइए। फोर को फोर से मल्टीप्लाई किया सिक्सटीन, सिक्सटीन को फोर से मल्टीप्लाई किया सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर को मल्टीप्लाई किया फोर से तो टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। वैसे थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो नाइन, नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई किया एटी वन। तो आप कैसे भी कर सकते हैं, लेकिन आंसर आएगा थ्री, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं। स्टूडेंट आपको I hope कि आपको सारे क्वेश्चन जो हमने अभी तक फिफ्टीन क्वेश्चन कर लिए हैं ये आपको सारे के सारे समझ में आए होंगे। अगर आपको प्रश्न समझ में आ रहे हैं, वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। यहाँ नीचे पे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, अगर आप पहली बार इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो आप अवश्य सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको ऐसे महत्वपूर्ण जो कि आपके कैरियर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो हैं वो आपको मिलते रहें। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख, सिक्सटीन देख लेते हैं। Twenty four, seventy two, one hundred twenty, तो what next, ठीक है। तो सिक्सटीन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, वन हंड्रेड सिक्सटी एट, ठीक है। इसमें ये आसान सा प्रश्न था। इसमें चौबीस तिया बहत्तर, चौबीस पंजे एक सौ बीस, चौबीस सत्ता एक सौ अड़सठ, यहाँ पे टू टू का डिफरेंट है, ठीक है। तीन के बाद पाँच, पाँच के बाद सात, तो इसलिए इसलिए यहाँ पे एक सौ अड़सठ आया। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हमारा thirty one, thirty five, forty four, sixty, eighty five और what next. तो सेवनटीन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। अब ये देख लेते हैं कि वन हंड्रेड ट्वेंटी वन कैसे आया। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम, तो जो पैटर्न बना थर्टी वन, थर्टी वन में फोर ऐड किया थर्टी फाइव, नौ ऐड किया फोर्टी फोर, सिक्सटीन ऐड किया सिक्सटी, ट्वेंटी फाइव ऐड किया एटी फाइव और थर्टी सिक्स ऐड किया तो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन, ठीक है। अब इनमें पैटर्न कैसे बनना था, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, पाँच का वर्ग और लास्ट में क्या बनेगा, छः का वर्ग बनेगा, ठीक है। तो इसलिए वन हंड्रेड ट्वेंटी वन, एक सौ इक्कीस, इसलिए ये राइट आंसर रहा, ठीक है। I hope कि आपको सेवनटीन वाला प्रश्न भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है twenty eight, thirty three, thirty one, thirty six और यहाँ पे क्या आएगा और थर्टी नाइन। तो एटीन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, थर्टी फोर। अब थर्टी फोर कैसे आएगा देख लेते हैं, ठीक है। थर्टी फोर कैसे आया, अब ये देखिए ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में प्लस टू किया थर्टी थ्री, माइनस टू किया थर्टी वन, प्लस फाइव किया थर्टी सिक्स, माइनस टू किया थर्टी फोर और प्लस फाइव किया तो थर्टी नाइन। तो इसलिए ये आया, जो ये पैटर्न है वो ये बन रहा है, plus five minus two plus five minus two फिर प्लस फाइव। अगर एक और संख्या होती तो यहाँ पे माइनस टू होता, ठीक है। आपको ये प्रश्न भी समझ में आ गया है। चलिए हम क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कर लेते हैं। ये फिर से फिगर वाले हुए। इस फिगर का जो रिलेशन इस फिगर से है, फिर इस फिगर से है, फिर इससे है, तो ये क्या होगा, आप इनके अंदर देखें, ठीक है। आप बाहर वाले पे ज़्यादा ध्यान न दें कि जो वृत्त था, पहले जो वृत्त था वो जो छोटा सा वृत्त था वो पूरा वृत्त बन गया, फिर ऐसे हुआ, फिर ये जो त्रिभुज था इसके अंदर अर्धचंद्राकार था, तो अब अर्धचंद्राकार क्या बन जाएगा, पूरा बन जाएगा। तो नाइनटीन का डी राइट आंसर रहेगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। ये देख लीजिए ना, ये इसके त्रिभुज के अंदर वृत्त था तो ये वृत्त बाहर गोला बन गया। अब इसके अंदर क्या था, इसके अंदर आयत था, तो ये आयत बाहर बन गया, उसके अंदर त्रिभुज आ गया। अब ये त्रिभुज आया, त्रिभुज के अंदर अंदर अर्धचंद्राकार है, तो वो अर्धचंद्राकार क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। तो इसलिए डी ये राइट आंसर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लेते हैं। A B D G K D G K H M S M T B S L sorry S B L और व्हाट नेक्स्ट. तो ट्वेंटी का मैं पहले राइट आंसर बता देता हूँ, इसका डी राइट आंसर रहेगा। डी कैसे होगा देख लेते हैं, ठीक है। तो ये पैटर्न बनेगा इसमें, आप इसमें देखेंगे plus three plus four plus five plus six, तो ऐसे करके ये राइट आंसर रहेगा, ठीक है। डी वाला इसलिए राइट आंसर रहेगा। आप इसको पूरा देख लेंगे, ठीक है, पूरा अच्छे से इसको समझ लेंगे। आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, जो प्रश्न समझ में नहीं आएगा तो एक बार आप वीडियो को पॉज करके भी समझ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लेते हैं हम। Question number twenty one, B D F I L P और व्हाट नेक्स्ट. यहाँ पे ट्वेंटी वन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, टी। यहाँ पे टी आएगा, टी कैसे आएगा देख लेते हैं, ठीक है। तो इनका पैटर्न कुछ ऐसा है, बी और डी में relation plus two plus two plus three plus three plus four plus four, तो इसलिए यहाँ पे टी राइट आंसर रहेगा, ठीक है। ये इसका पैटर्न है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू से थर्टी टू के लिए यहाँ पे निर्देश दे रखे हैं। निम्न निम्नलिखित प्रश्नों में चार पद दिए गए हैं, भिन्न पद को ज्ञात किया आपको ऑड इन आउट वाले हैं, ठीक है। अमरूद, संतरा, आम, लीची, ठीक है। तो इसमें क्या है, हम संतरे को भी छिलके खाते हैं, आम की भी हम छिलके नहीं खाते हैं, लीची की भी हम छिलके नहीं खाते, लेकिन अमरूद हम छिलके सहित खा सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो ऑड है वो है ए, नहीं। ट्वेंटी थ्री का देख लेते हैं, पीतल, लोहा, एल्युमिनियम, जस्ता। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, ब्रास, पीतल, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हम देख लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में क्या है, ए सी डी एफ, ठीक है। इन सब में क्या है, ए और सी के बीच में बी गायब है और डी और एफ के बीच में ई गायब है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, सिर्फ इसमें जो ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर होगा वो होगा बी। आप इसी में देखिए, बाकी इन सब में भी गायब है, टी और वी में यू गायब है, ठीक है। सिर्फ इसी बी वाले में कोई भी मिसिंग नहीं है। एफ के बाद जी और एच के बाद आई, तो इसलिए बी क्या होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को समझने के लिए W I T H T I H W, इसको करने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले ऐसे उनको मार्किंग कर देंगे, इसको वन आई को टू, टी को थ्री और एच को आप कर देंगे फोर। ऐसे करके मार्किंग करिए और तभी आप इस प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। तो 25 का मैं आपको आंसर बता देता हूँ, ट्रिक्स तो मैंने आपको बताई दी। तो 25 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी। अब कैसे डिफरेंट है आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। मैंने आपको ट्रिक बता दी कि इसको one two three five three four करके करिए। जैसे आप देखिए डब्लू लास्ट में है तो इसको वन कर सकते हैं हम, ऐसे करके कि कौन शब्द कहाँ पे है, ऐसे करके करेंगे तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो डी रहेगा। कैसे रहेगा डी आप बताएंगे, ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, अंडमान, इंडिया, श्रीलंका, नेपाल। ये तो आप समझ ही गए, ये सारे देश हैं और ये भारत का केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। T R Q N L J H F D B Z X. तो ट्वेंटी सेवन का जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो रहेगा ए, ठीक है, ट्वेंटी सेवन का ए राइट आंसर होगा। ट्वेंटी एट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। इसमें आपको ऑड पहचानना है। तो ये देखिए सबके इसके सामने है, इसके भी सामने है, इसके भी सामने, सिर्फ एक ही है कि इसकी जो ये है, तो इसमें जो सी ये राइट आंसर रहेगा। ट्वेंटी नाइन में ए राइट आंसर रहेगा। आप ये देखिए इसमें ही सिर्फ पैटर्न बनना है, ये एंटी क्लॉकवाइज पैटर्न बनना है, ठीक है। तो ये इधर से इधर गए, फिर नहीं, क्लॉकवाइज पैटर्न बन रहा है, ठीक है। तो एक इसमें रहेगा, सिर्फ एक इसी में पैटर्न बनना है, बाकी किसी में पैटर्न नहीं बन रहे हैं, ठीक है। तो ये बन रहे हैं ना कि पहले ये इधर इधर था, फिर इधर गया, फिर इधर गया, फिर ऐसे करके ये ऐसे बन रहे हैं, ठीक है। तो ए इसलिए राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी देख लेते हैं हम। क्वेश्चन नंबर थर्टी, हाँ, क्वेश्चन नंबर थर्टी का जो ये है, इसमें थर्टी का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, ठीक है, सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। आप इसकी रेखाओं पे भी ध्यान देंगे और फिर इस पे ध्यान देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ये तो बहुत ईजी सा है, इनमें लकीरें कुछ ज़्यादा ही हैं, इसमें कम है, तो ए राइट रहेगा। देख लीजिए उसमें और हमें कितनी है, one two three four five six seven eight, ठीक है, और इसमें कम है, ठीक, तो इसलिए ये ऑड रहेगा। Question number thirty two, fifty two one hundred forty two, fifty four one hundred twenty six, fifty six one hundred sixty eight, fifty eight one hundred sixty four, eighty four. तो थर्टी टू का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी।
ठीक है, इसका सी रहेगा। अब इसमें सी क्यों रहेगा, आप ये देखें, अगर 168 डिवाइडेड बाय 56 तो अकेला ये है कि जो पूरा पूरे बार कटता है। ठीक है, आप इसको काटेंगे तो तीन आएगा। ठीक है, बाकी ये सब दशमलव में आएंगे। ठीक है, तो इसलिए सी राइट आंसर रहेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देख लेते हैं हम, मैं थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ। हाँ, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्न प्रश्नों में कौन सा वेन आरेख दिए गए, ये वेन आरेख वाले हैं, दिए गए संबंधों को सही संबंधों को दर्शाता है। गाजर, भोजन, सब्जी। ठीक है, तो गाजर और सब्जी क्या है, भोजन ही है। सॉरी, गाजर और सब्जी क्या है, एटलीस्ट भोजन है। तो थर्टी थ्री का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी। ठीक है, ये भोजन है। ठीक है, गाजर से सब्जी बनती है और सब्जी एटलीस्ट भोजन है, तो ये बाहर का भोजन, फिर सब्जी और लास्ट में अंदर सबसे अंदर का गाजर। ठीक है, तो थर्टी थ्री भी हमने समझ लिया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देख लेते हैं हम। निम्नलिखित आरेख का अध्ययन कर उत्तर दें। तो कौन सी संख्या सभी ज्यामितीय आकृतियों में सम्मिलित है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो थ्री थ्री डी। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, थ्री सब में है, वो आयत में भी है, वृत्त में भी है और त्रिभुज में भी है, तो इसलिए इसका डी ये क्या होगा, राइट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम आ, हमारा ये क्या हो गया, थर्टी फोर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर हम थर्टी फाइव देख लेते हैं। रामू तीस मीटर दक्षिण चलता है, दाएं मुड़कर पच्चीस मीटर चलता है, पुनः बाएं मुड़कर दस मीटर चलता है, अंत में दाएं मुड़कर चलने लगता है। अब वह उसके उसका मुख किस दिशा में? आप इसको भी स्वयं करेंगे, आप इसको रफ कॉपी में डायग्राम बनाइए। ठीक है, कि पहले वो तीस तीस मीटर दक्षिण गया, फिर वो वहाँ से क्या मुड़ा, दाएं मुड़ा, पच्चीस मीटर चला, फिर वहाँ से वो बाएं मुड़ के दस मीटर चला, ठीक है, और फिर वो बाएं मुड़कर चलने बैठ गया। ठीक है, तो थर्टी फाइव का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी। चित्र तो मैंने बनाई दिया आपके लिए। ठीक है, ये दक्षिण गया, फिर वो दाएं मुड़ा, फिर बाएं मुड़ा, अब वो इधर को मुड़ गया। ठीक है, तो ये ये पूरब में चल पड़ा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स रहेगा हमारा, थोड़ा से हाँ अब पूरा दिख रहा होगा। एक आदमी एक स्थान से चलना शुरू करता है, आठ किलोमीटर उत्तर की दिशा में जाता है, दाएं मुड़ता है और बारह किलोमीटर चलता है, बाएं मुड़ता है, सात किलोमीटर चलता है, फिर घूमता है, चौबीस किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है, दाएं घूमता है, बारह किलोमीटर चलता है। वो आरंभिक स्थान से किस दिशा में है? तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर रहेगा बी, दक्षिण दिशा में चलता है वो। ठीक है, आप फिगर स्वयं बनाएंगे। थर्टी फाइव का मैंने आपको समझा दिया है, आप इसका फिगर स्वयं बना के बताएंगे।
कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, एक घड़ी नौ बजे का समय दर्शा रही है, यदि छोटी सुई यानी घंटे की सुई पूरब दिशा में है तो बड़ी सुई मिनट की सुई किस दिशा में होगी? यानी जनरली आप ये देखिए, घड़ी ये है, अब ये ऐसे है, ऐसे नौ बज के, अब सुई क्या है, अगर हमने घड़ी उल्टी पहन दी, दूसरे हाथ पे पहन दी, ये हाथ की घड़ी है, अगर हमने दूसरे हाथ पे पहन दी तो नौ कहाँ बच जाएंगे, यहाँ बच जाएंगे, तो ये सुई यहाँ को पहुँच जाएगी। ठीक है, तो थर्टी सेवन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम थर्टी एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, यदि कूट भाषा में रीचिंग टुमारो को ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, तो उसी भाषा में इस प्रकार को क्या लिखा जाएगा? नहीं, तो थर्टी एट का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, ट्रेन डिले। ठीक है, आप इसको करेंगे, मैंने ऊपर आपको काफ़ी जो प्रश्न समय है वो समझा दिए हैं। अगर आपको ऐसे प्रश्न समझ में नहीं आ रहे हैं तो जो हमने NMMS का जो NMMS का जो MAT का पेपर सॉल्व किया था, ठीक है, MAT का पेपर जो हमने ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर सॉल्व किया था या एन टी एस सी का जो पेपर सॉल्व किया उसमें आप देख सकते हैं, उसमें हमने विस्तृत रूप से ऐसे प्रश्नों का solution दिया है। ठीक, तो आप ये स्वयं करेंगे। यदि किसी कूट भाषा में सोशल को T Q F M F R लिखा जाता है तो डिम्पल को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो थर्टी नाइन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए। ठीक है, अब देख लेते हैं कैसे लिखा जाएगा, क्यों लिखा जाएगा वैसे, तो ये देख लेते हैं। ठीक है, I hope हाँ पूरा दिख रहा है। तो आ, जैसे एस को टी कैसे लिखा गया, plus one plus two plus three plus four plus five plus six. ठीक है, तो वैसे ही डिम्पल को ऐसे लिखा जाएगा। ठीक है, ये आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, तो डिम्पल को इसलिए ऐसा लिखा जाएगा। ठीक है, हम क्वेश्चन नंबर फोर्टी देख लेते हैं। A equal to two, R equal to five, S equal to seven, O equal to three, E equal to four हो तो किन अक्षरों में सबसे बड़ी संख्या बनेगी? आप ये देख लीजिए, सबसे पहले आप यहाँ ध्यान रखिए, बहुत सरल सा प्रश्न है। एस मतलब सात, सबसे बड़ा यही है, तो जिसके आगे एस होगा तो सी राइट आंसर हुआ। ठीक है, एस मतलब सात, बाकी तो कोई संख्या ही नहीं है। ठीक है, तो ये सबसे बड़ी संख्या है, फोर्टी ये राइट आंसर रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देख लेते हैं। यदि किसी कोड में एल यू टी को म्यूट लिखा जाता है, एफ ए टी को गेट लिखा जाता है, जी ए टी लिखा जाता है, तो उसी भाषा में बी एल यू को ब्लू को क्या लिखा जाएगा? ठीक, तो फोर्टी वन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, क्लियो। ठीक है, एल का एम हो गया, एफ का जी हो गया, तो बी का सी हो जाएगा, तो ये क्लियो होगा। ठीक है, बी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 42 देख लेते हैं। हाँ, दिख रहा है, ठीक है। यदि कूट भाषा में ग्रेजुएट को ऐसा लिखा जाता है तो उसी भाषा में अरिहंत को कैसे लिखा जाएगा? तो 42 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, इसका ए ये राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 43, एक बस किसी स्टेशन पे दिन में बारह बज के पच्चीस मिनट पर छोड़ती है तो अपने गंतव्य स्थान दस बज के पैंतालीस मिनट पर पहुंचती है, तो यात्रा की अवधि है। तो 43 का राइट आंसर रहेगा, यानी वो बस दिन में गई और कल सुबह ग्यारह बज के सॉरी दस बज के पैंतालीस मिनट पे रुकी, ठीक है, अपने गंतव्य पे पहुंची, तो उन्होंने कितने घंटे यात्रा की? तो 43 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, 22 घंटे 20 मिनट उन्होंने यात्रा की। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देख, सॉरी फोर्टी फोर देख लेते हैं हम। कल्याणी वीणा की सास है, वीणा अशोक की भाभी है, धीरज सुदीप के पिता हैं, धीरज अशोक के इकलौता भाई है, तो कल्याणी का अशोक से कैसे संबंध होगा? तो 44 का जो राइट आंसर है वो है ए, उनका माता का संबंध होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव देख लेते हैं हम। दीपक ने प्रकाश से कहा कि वह लड़का जो फुटबॉल खेल रहा है मेरे पिता की पत्नी की बेटी के दो भाइयों में छोटा है, खेलने वाला लड़का दीपक से कैसे संबंधित है? तो ये तो आपको समझ में आ गया। तो 45 का क्या होगा? डी है, उसका भाई है वो। ठीक है, कैसे है भाई देख लेते हैं। ठीक है, उसने कहा कि वह मेरे पिता का, पिता की पत्नी, पिता की पत्नी उनकी माता, माता की बेटी उसकी बहन, बहन के दो भाई, तो एक तो वो स्वयं हुआ और उसका एक छोटा भाई। ठीक है, तो दीपक का छोटा भाई है। ठीक है, तो इसलिए डी ये राइट आंसर हुआ। ठीक, क्वेश्चन नंबर 56 देख लेते हैं। यदि यदि ये ए और ये डॉलर का साइन बी का तात्पर्य ए माता है बी की, इसका ये तात्पर्य है ए पिता है बी का, ए एट द रेट बी ये हैज का चिन्ह, ये एट द रेट का का तात्पर्य ए पति है बी का, ए परसेंटेज बी का तात्पर्य है ए पुत्री है बी की, तो दिए गए समीकरण के अनुसार एफ किस प्रकार एच से संबंधित है? तो 46 का जो राइट आंसर रहेगा वो है जीजा का। ठीक है, आप इस रिलेशन को बनाइए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, एक जनवरी 2006 को रविवार था, तो पता लगाएं कि एक जनवरी 2010 को कौन सा दिन होगा। ये कैलेंडर वाले हैं, तो 47 का जो राइट आंसर है वो रहेगा सी। उस दिन क्या रहेगा? फ्राइडे रहेगा। कैसे रहेगा फ्राइडे, ये देख लेते हैं। ये मैंने आपको एक complete solution बना के दे रखा है, ठीक है, आपको सारा दिख रहा होगा। ये आपका स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं इसका, ठीक है। तो 1 जनवरी 2006 को रविवार था, 31 दिसंबर 2005 को शनिवार है, तो 2006 से 2009 तक विषम दिनों की संख्या 5 हुई, तो 31 दिसंबर 2009 को गुरुवार रहेगा, तो 1 जनवरी 2010 को शुक्रवार रहेगा, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। ऐसे करके ये प्रश्न सॉल्व हुआ। नहीं, क्वेश्चन नंबर हम 48 देख लेते हैं। पहले इसके निर्देश पढ़ लेते हैं, प्रश्न पढ़ लेते हैं पहले, निर्देश नहीं। 48 का है, एक निश्चित संख्या में घोड़े जितने की व्यक्ति कहीं जा रहे हैं, व्यक्तियों में से आधे अपने घोड़ों की पीठ पर सवार, सवारी कर रहे हैं, जबकि शेष अपने घोड़ों को लेकर उनके आगे पैदल चल रहे हैं। यानी आधे लोग जितने भी घोड़े हैं उनमें से आधे आधों ने घोड़े के ऊपर बैठ रखे हैं और आधे अपने घोड़े को पकड़ के पैदल चल रहे हैं। यदि ज़मीन पर कुल पैरों की संख्या 70 है तो घोड़ों की कुल संख्या कितनी होगी? तो 48 का जो मैं पहले आपको आंसर बता देता हूँ, 48 का जो राइट आंसर रहने वाला है वो तो सी रहने वाला है कि 14 घोड़े हैं, 14 हॉर्स हैं। कैसे हैं ये देख लेते हैं, ठीक है। माना घोड़ों की संख्या क्या थी, हम आ, माना घोड़ों घोड़ों की संख्या बराबर व्यक्तियों की संख्या बराबर एक्स, ठीक है। तो पैरों की संख्या क्या होगी, घोड़ों की संख्या, घोड़े पे 4 पैर तो फोर एक्स और आदमी पे 2 पैर तो टू एक्स, ठीक है, और अपॉन एक्स अपॉन टू तो क्या है फाइव एक्स, हम इनका इनका लिया, तो इस प्रकार से 14 राइट आंसर आया। तो आप इसको देख लेंगे, ठीक है, कि 14 कैसे आया। क्वेश्चन नंबर 49 देख लेते हैं। यदि R A V E N O U S शब्दों अक्षर के शब्दों का कोई कितनी बार भी प्रयोग करना चाहे तो दिए गए 4 विकल्पों में से कौन सा अक्षर नहीं बन सकता है? तो 49 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी। सारे तो बन जाएंगे लेकिन आई कहाँ से आएगा, ठीक है, आई तो इसमें है ही नहीं, तो इसलिए रिवर वाला नहीं बन सकता है। नहीं। क्वेश्चन नंबर 50 है, रोशन, साफ कर लेता हूँ, रोशन हार्दिक से लंबा है, हार्दिक सुनील से छोटा है, निंजा हैरी से लंबी है किंतु हार्दिक से छोटी है, सुशील रोशन से छोटा है, बताइए सबसे लंबा कौन है? तो 50 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी, रोशन सबसे लंबा है। कैसे है? ये है, ये क्रम है उनका, ठीक है, ये उनका क्रम है, आपको दिख रहा होगा, I hope आपको दिख रहा है।
ये रोशन लंबा, रोशन से छोटा, थोड़ा छोटा सुशील, हार्दिक, निंजा और सबसे छोटा हैरी। तो ये उनका लंबाई के अनुसार है, तो इसलिए रोशन क्या हुआ, सबसे टॉलेस्ट है। क्वेश्चन नंबर हम 51 देख लेते हैं। रमेश मोहन का पिता है, श्याम मोहन का पुत्र है, तो रमेश और श्याम के बीच क्या संबंध है? तो 51 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, दादा और पोता का संबंध है। आसान सा प्रश्न था, आपने कर लिया होगा। क्वेश्चन नंबर 52, राम दीपक का भाई है, सुनीता राजेश की बहन है, दीपक सुनीता का पुत्र है, राम सुनीता से कैसे संबंधित है? तो 52 का जो राइट आंसर है बेटा, सन है उनका, ठीक है। तो ये मैंने आपको ये फिगर बता रखा है, आप इसमें देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 53 देख लेते हैं। पांच बच्चों में बसंत मनोहर से लंबा है लेकिन राजू जितना लंबा नहीं है, जयंत दत्ता से लंबा है लेकिन मनोहर से छोटा है। उनके समूह में सबसे लंबा कौन है? राजू, मनोहर, बसंत या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 53 का जो राइट आंसर रहने वाला है वो होगा ए, राजू सबसे लंबा है, टॉलेस्ट है। ठीक है, ये देख लेते हैं हम, यहाँ पे सीरियल बना रखा है मैंने कि कैसे करेंगे, सबसे लंबा राजू, फिर वसंत, फिर मनोहर, फिर जयंत और दत्ता। तो इस प्रकार राजू क्या हो गया, सबसे लंबा हो गया है। ठीक है, राजू सबसे लंबा है इसलिए ए राइट आंसर रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 54 देख लेते हैं हम। आ, मैं थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर 54, उन सभी विद्यार्थियों में से जिन्होंने परीक्षा उत्तीर्ण की है, ऋचा का ऊपर से 16वां स्थान है। ठीक है, ऊपर से उसकी रैंक कौन सी है, सिक्सटीन्थ है, तथा नीचे से 29वां है और नीचे से ट्वेंटी नाइन्थ है। छह विद्यार्थियों ने परीक्षा में प्रतिभाग नहीं किया और पांच विद्यार्थी उत्तीर्ण नहीं हुए, यानी छह सम्मिलित नहीं हुए और पांच पास ही नहीं हुए। तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं? तो 54 का चौवन का जो राइट आंसर रहेगा वो तो डी रहेगा कि उसमें टोटल 55 बच्चे थे। अब कैसे 55 कैसे आए देख लेते हैं। ठीक है, मैं आपके लिए complete solution बना रखा है, आप इसको देख सकते हैं। उत्तीर्ण होने वाले स्टूडेंट 16 प्लस 29 और एक ऋचा नहीं, तो टोटल हो गया 44। ऋचा को हमने माइनस कर दिया है इसमें से, ठीक है, क्योंकि उसके उसके सहित है ना, वो कह रहे हैं कि 16वां और 29वां नंबर है, तो ऋचा भी उसमें सम्मिलित है, तो यानी 44 बच्चे हो गए। कुल पास हुए 44, अनुत्तीर्ण हुए 5, प्रतिभाग नहीं किया 6 ने, तो टोटल कितने बच्चे हैं, 55 बच्चे हैं। टोटल जो छात्रों की संख्या है वो 55 है। तो ये प्रश्न नंबर 54 आपको समझ में आएगा होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 55 देख लेते हैं, पचपनवा देख लेते हैं।
दी की श्रृंखला को पूर्ण कीजिए। ये तो काफ़ी सरल सा होता है, ठीक है। आपको इसके बाद का देखना, जैसे शुरुआत में एम है तो एम के बाद क्या है, ए दे रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे ए आ जाएगा, ठीक है। फिर एन एम है तो एम के बाद फिर से ए आ जाएगा, ठीक है। एन के बाद क्या आ रहा है, एन के बाद एम आ रहा है, ठीक है। एन के बाद क्या आ रहा है, एन के बाद एम आ रहा है। ए के बाद क्या है आ रहा है, ए के बाद एन आ रहा है, ठीक है। तो 55 का जो राइट आंसर होगा वो होगा बी, ठीक है, इसका राइट आंसर बी रहेगा। क्वेश्चन नंबर 56 देख लेते हैं। सतीश एक किताब रविवार के दिन पढ़ता है, सुधा वह किताब अनिल से एक दिन पूर्व गुरुवार को पढ़ती है। वो रविवार को पढ़ता है और अनिल से एक दिन पूर्व यानी गुरुवार को, और गुरुवार से एक दिन पूर्व क्या हुआ, अनिल ने किताब किस दिन पढ़ी, अनिल एक दिन, सुधा वह किताब अनिल से एक दिन पूर्व पढ़ती है, ठीक है। तो गुरुवार को पढ़ती, सुधा गुरुवार को पढ़ती है, तो अनिल ने वो किताब कब पढ़ी, अब आपको तो आंसर आ ही गया। 56 का जो राइट आंसर रहेगा वो होगा ए, उसने वो किताब शुक्रवार को पढ़ी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 57 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 57, दिए गए शब्दों को उस क्रम में लगाएं जिस क्रम में वह शब्दकोश में आते हैं। तो 57 का आप इसको स्वयं कर लेंगे। 57 का मैं आपको आंसर बता देता हूँ, इनका जो सही क्रम होगा वो होगा बी। क्वेश्चन नंबर 58 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 58 में साफ कर लेते हैं। हाँ, क्वेश्चन नंबर 58, छह व्यक्तियों A B C D E और एफ एक वृत्त में खड़े हैं, ठीक। बी डी और सी के बीच में है, ए ई और सी के बीच में है, एफ डी के बाएं ओर है, ए और एफ के बीच में कौन है? प्रश्न क्या है, ए और एफ के बीच में कौन है? तो 58 का जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, ई है, ठीक है। 58 का राइट आंसर ई है। तो कैसे हुआ ई, देख लेते हैं। यहाँ पे अगर हम इसका डायग्राम बनाने की कोशिश करेंगे तो डायग्राम कुछ इस प्रकार बनेगा, ठीक है। ये वृत्त बन गया और ऐसे करके वो, आ, वो खड़े हो रखे हैं, जितने A B C D E F करके ऐसे करके खड़े हो रखे हैं। इधर से इनका लेफ्ट हो गया और इधर से राइट हो गया, ठीक है। और डी ये है, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 है, आपको दिख रहा होगा पूरा, मैं थोड़ा और एडजस्ट कर लेता हूँ। हाँ अब ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 है, प्रवीण, सामूही, अजीत, मयूरी और नीला एक ही कारखाने में काम करते हैं। नीला ने कारखाने में काम अजीत से पहले पर सामूही के बाद शुरू किया। प्रवीण ने सामूही से पहले कारखाने में काम करना शुरू किया, लेकिन मयूरी के बाद। कारखाने में सबसे लंबे समय से कौन काम कर रहा है? तो 59 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, मयूरी, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष अधिवर्ष नहीं है? अब आज तक तो आपने पढ़ा था कि जिसमें फोर से डिवाइड हो, जिस भी वर्ष में फोर से डिवाइड हो वो क्या हो जाएगा, अधिवर्ष हो जाएगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे तो सेंचुरीज की बात हो रही है, तो सेंचुरी में अधिवर्ष कैसे निकालते हैं? एक वर्ष को अधिवर्ष निकालने के लिए फोर से डिवाइड करेंगे और सेंचुरीज को अधिवर्ष निकालने के लिए फोर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। ठीक है, अब इसमें फोर हंड्रेड से एट हंड्रेड में डिवाइड कर रहे हैं तो टू से पूर्ण पूर्ण डिवाइड हो जा रहा, ट्वेल्व थ्री से डिवाइड हो जा रहा, टू थाउजेंड फाइव से डिवाइड हो जा रहा, सिर्फ सेवन हंड्रेड ही ऐसा है जो फोर हंड्रेड से डिवाइड नहीं हो रहा है। तो सिक्सटी का ए राइट आंसर होगा। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया, अगर कोई वर्ष, कोई एक वर्ष निकालना है तो तब फोर से डिवाइड करेंगे, अगर एक सेंचुरी निकालनी है तो फोर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। ठीक है, आई होप कि आपको समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देख लेते हैं। यदि एट दिसंबर, आठ दिसंबर 2007 को शनिवार हो तो आठ दिसंबर 2006 को सप्ताह का कौन सा दिन रहा होगा? हमने अभी एक ऐसा ही सवाल देखा था, आप उसके बेस पे इस सवाल को कर लेंगे। तो 61 का मैं आपको राइट आंसर बता देता हूँ। 61 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी, फ्राइडे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 62 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ये एज वाला रहेगा। क्वेश्चन नंबर 62, एक पिता और पुत्र के मध्य आयु का अनुपात सेवनटीन रेशियो सेवन है, सत्रह अनुपात सात है। छह वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात तीन रेशियो वन या तीन अनुपात एक था, तो पिता की वर्तमान आयु क्या है? तो 62 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, 51 ईयर। ठीक है, इक्यावन वर्ष रहेगी। अब इक्यावन कैसे आया देख लेते हैं। ये मैंने आपके लिए सॉल्यूशन बना रखे हैं, मैं इसका थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ। आई होप कि आपको दिख रहा है पूरा। तो ये, ये पूरा है। सबसे पहले हम पिता का और पुत्री, पुत्र के आयु के बीच में जो रेशियो है सत्रह सात का है। माना पिता की आयु सत्रह एक्स और पुत्र की आयु सात एक्स है। ठीक है, क्योंकि अनुपात यह है इसलिए सत्रह सात हुआ। छः साल पहले, तो छः साल पहले उनकी आयु सेवनटीन एक्स माइनस सिक्स और सेवन एक्स माइनस सिक्स थी। ठीक है, तो ये सारा हम आप, मैं इसको डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, आप ये कर लेंगे। ठीक है, आप इसको देख लेंगे, अपनी कॉपी में आप नोट करेंगे और फिर ऐसे ही बहुत सारे प्रश्नों को आप सॉल्व करेंगे, क्योंकि ऐसे प्रश्न तो जब भी आपका MAT का पेपर होगा ऐसे कम से कम चार पांच प्रश्न तो ऐसे आते ही आते हैं। ठीक है, तो लास्ट में ऐसे करके सॉल्व हो, होके लास्ट में ये पिता और पुत्र की आयु निकल गई कि पुत्र की जो वर्तमान आयु है इक्कीस वर्ष है और पिता की इक्यावन वर्ष है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा solution. नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, पिछले वर्ष मेरी आयु पूर्ण वर्ग संख्या थी। ये समझ लें थोड़े से, मैं थोड़े इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। अब देख लीजिए, पिछले वर्ष मेरी आयु पूर्ण वर्ग संख्या थी, ठीक, अगले वर्ष घन संख्या हो जाएगी, ठीक है। पिछले साल होल स्क्वायर थी और नेक्स्ट ईयर क्या हो जाएगी, क्यूब नंबर हो जाएगी। तो मेरी वर्तमान आयु वर्षों में बताइए, ठीक है। अब सबसे पहले अगर आपको ऐसा दे रखा है, ठीक है, बहुत लंबी प्रोसेस में हम नहीं जाएंगे। अगर ऐसा दे रखा तो इनमें से देखिए कि कौन सा स्क्वायर होता है। तो जो पूर्ण स्क्वायर होता है ट्वेंटी सिक्स ईयर, ट्वेंटी फोर वर्ष, पच्चीस वर्ष या ट्वेंटी एट ईयर में सबसे पूर्ण वर्ग क्या है, पच्चीस वर्ष, ठीक है। छब्बीस से लेकर अट्ठाईस तक क्यूब क्या आता है, सत्ताईस, ठीक है, ये क्यूब होता है, और पच्चीस पूर्ण स्क्वायर होता है इनमें, ठीक है, जो इनके बीच में आएगा, छब्बीस से अट्ठाईस वर्ष के बीच में आएगा, तो ये पच्चीस स्क्वायर हो गया, पाँच का स्क्वायर, ठीक है, और सत्ताईस क्यूब हो गया, थ्री का क्यूब, ठीक है। तो अभी उसकी अगले पिछले साल उसकी आयु थी पच्चीस वर्ष, क्योंकि होल स्क्वायर था, पूर्ण वर्ग था, और अगले साल उसकी आयु क्या हो जाएगी, सत्ताईस वर्ष, क्यूब हो जाएगी, घन संख्या हो जाएगी। तो इस साल उसकी आयु क्या होगी, तो जो सिक्सटी थ्री का, अब तो आप समझिए सिक्सटी थ्री का जो राइट आंसर होगा इस साल उसकी छब्बीस साल होगी, ठीक है। इस साल छब्बीस साल है, पिछले साल उसकी स्क्वायर थी, अगले साल उसकी घन हो जाएगी, ठीक है। तो ए इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। नहीं आया तो आप वीडियो को पॉज करेंगे, फिर से एक बार देख लेंगे। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर में क्या है, किसी कक्षा की पचास लड़कियां, कितनी, फिफ्टी गर्ल्स और सत्तर लड़कों, सेवेंटी बॉयज़ ने क्या किया, मिलकर एक संगीत कार्यक्रम का आयोजन किया। कितने हैं, फिफ्टी प्लस सेवेंटी यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी ने क्या किया, एक म्यूजिक संगीत का प्रोग्राम आयोजन किया। उसमें क्या हुआ, फोर्टी परसेंट लड़कियां आई आई, सिर्फ पचास में से फोर्टी परसेंट ही लड़कियां आई और पचास परसेंट, चालीस परसेंट लड़कियां आई और पचास परसेंट लड़के ने भाग लिया। तो कितने परसेंट, लगभग कितने परसेंट लोगों ने भाग लिया, ठीक है। यानी इन दोनों को जोड़ के, यानी टोटल में से एक सौ बीस में से पहले लड़कियों का आपको फोर्टी परसेंट निकालना है, लड़कों का फिफ्टी परसेंट निकालना है और फिर वन हंड्रेड ट्वेंटी में से निकालना है। तो पहले मैं इसका आपको राइट आंसर बता देता हूँ। इसका राइट आंसर होगा डी फोर्टी सिक्स। कैसे आया, चलिए डिटेल solution हम देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये हमने आपको साफ साफ दिख रहा होगा, हाँ, संगीत कार्यक्रम का आयोजन किया गया, इसमें फिफ्टी गर्ल्स थी और सेवेंटी बॉय थी, तो टोटल वन हंड्रेड ट्वेंटी गर्ल्स ने भाग लिया। सिर्फ फोर्टी परसेंट लिया तो, तो फिफ्टी का हम फोर्टी परसेंट निकालेंगे तो ट्वेंटी गर्ल्स ने भाग लिया था। वैसे बॉयज़ का निकालेंगे तो थर्टी फाइव बॉयज़ ने भाग लिया था, ठीक है। अब प्रश्न के अनुसार एक सौ बीस में से उनका प्रतिशत निकालना है, तो Twenty girls thirty five boys, बीस लड़कियां और पैंतीस लड़के, तो टोटल कितने हुआ, ये फोर्टी सिक्स ऐसे निकल के आ गया। तो आप इसको नोट करके रखेंगे अपनी कॉपी में, ठीक है। नहीं समझ में आए तो एक बार पॉज करके देख लेंगे। क्वेश्चन नंबर, अब निर्देश दे रखे हैं, ये निर्देश रहेंगे, हाँ ये निर्देश रहेंगे, निर्देश संख्या 65 से 67 तक, जो निर्देश रहेंगे 65 से 67 तक रहेंगे। निम्नलिखित प्रश्नों में प्रश्न आकृतियों की एक श्रृंखला दी गई है। प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी उत्तराकृति आएगी उसका चयन उत्तराकृतियों में दिए गए विकल्पों में से करें, ठीक है। तो ये ये निर्देश कहाँ के लिए है, 65 से 67 के लिए, ये जो डायरेक्शन दे रखे हैं। तो चलिए सिक्सटी क्वेश्चन नंबर 65 देख लेते हैं। पहले ये जो प्रश्न आकृति थी ऐसी थी, फिर ऐसी हो गई, फिर इस किनारे चलेगी। अब ये जो छोटा सा काला बिंदु था, ये देख रहे हैं आप, ये जो छोटा सा ब्लैक डॉट है, ये क्या हो गया, अब नीचे चले गया, ठीक है। तो उसके बाद कहाँ जाएगा वो, उसके बाद वो इस कोने आया, फिर बीच में आ गया। तो स्वाभाविक सी बात है, अब ये ऊपर चले गया, तो इसका जो 65 का जो राइट आंसर रहने वाला है वो रहेगा डी, ठीक है, ये इसका होगा। यहाँ पे जो प्रश्नवाचक में ये वाला आएगा, डी इज राइट आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 66 देख लेते हैं। सबसे पहले इसमें देखिए आप, इसमें ये सब क्या हो रहे हैं, क्लॉकवाइज चल रहे हैं। ये एक रेखा, दो, फिर एक, तो ऐसे, और ये चतुर्भुज या स्क्वायर जो भी कहेंगे इसको, ठीक है। तो ये चल रहे हैं। फिर ये ये पहले यहाँ पे था, अब यहाँ पे हो गया, अब यहाँ पे हो गया, अब ये यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे तीन है, ठीक है। तो इन तीनों में से फिर बाकियों को देखिए कि बाकी कैसे रोटेट कर रहे हैं। तो 66 का जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, ठीक है। यहाँ पे ये दो हैं, फिर ये दो इधर को चले गए, फिर ये दो ऊपर को चले गए, अब ये दो यहाँ पे इधर को होना चाहिए, तो ये दो इधर को हैं, ठीक है। साथ में जो रेखाएं हैं, ये पड़ी हुई रेखा है, इसको देख लें, ठीक है। ये खड़े में है, ये पड़े में है, तो इस हिसाब से सी इसका राइट आंसर रहेगा। 66 का सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 67 देख लेते हैं, ऐसी डायरेक्शन सेम रहेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स के सिक्सटी सेवन के पहले ये आकृति ऐसी थी, अब ऐसी हो गई, तो यहाँ पे कौन सी आकृति आएगी कि ये ऐसा हो जाए, तो 67 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, ठीक है, B is right answer. Question number 68 देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित प्रश्नों में चित्र एक्स में दी गई आकृति दिए गए विकल्पों ए बी सी डी में छिपी हुई है। इन विकल्पों को ज्ञात कीजिए जिसमें आकृति एक्स छिपी हुई है। अब पहले आकृति एक्स देख लेते हैं हम, ठीक है। ये आकृति है, ये वाली आकृति इनमें से किसी एक में छिपी हुई है। तो किसमें छिपी हुई हो सकती है? तो इसमें सी में छिपी हुई है, ठीक है। ये देख लीजिए आप, ये यहाँ पे बन रहा है ना बीच में, आप बाहर का मत देखिए, बीच में बन रहा है ये, ठीक है। तो ये इसमें छिपी हुई है। क्वेश्चन नंबर 69 और 70 के लिए निर्देश हैं। 69 और 70 के लिए ये निर्देश है। निम्नलिखित प्रश्नों में किस उत्तर आकृति में प्रश्न आकृति के सबसे अधिक कंपोनेंट है, अवयव कंपोनेंट मौजूद है। तो पहले इसमें गिन लीजिए कि कितने हैं। मैं पहले प्रश्न देख लेता हूँ। हाँ, अब साफ साफ दिख रहा है प्रश्न। तो 69 का जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो रहेगा सी। आप इसको गौर से देखिएगा और फिर इसको देखिएगा, ठीक है। तो सी हमारा राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 70 है, निर्देश सेम रहेंगे। तो 70 का ये वाली आकृति किस आकृति से सबसे अधिक मिलती है? तो 70 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी, ठीक है। डी ये वाली आकृति लगभग सेम है। क्वेश्चन नंबर 71, निर्देश हैं 71 से 78 तक के लिए। संख्याओं आकृतियों के परस्पर संबंधों को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और ज्ञात करें कि प्रश्नवाचक जो क्वेश्चन मार्क है उसके स्थान पर कौन सी आकृति या संख्या आएगी, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। इनकी आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। ये बहुत सामान्यतः देखने में लगता है कि बहुत घुमाने वाले हैं, लेकिन इतने होते नहीं हैं। सेवेंटी वन को देख लीजिए कि सिक्स और फाइव है और थ्री थ्री है और बीच में थर्टी नाइन है। सेवन यहाँ पे इसको नहीं देखेंगे, ये कुछ ऐसे मिसप्रिंट हो गया है। आप इस यहाँ देख लीजिए, इधर को नहीं इधर को देख लेंगे हम। सिक्स फाइव थ्री थ्री और बीच में थर्टी नाइन कैसे आया होगा? Four four seven five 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 three four, तो यहाँ पे क्या आएगा? अब आप गौर से अगर आपने देखा तो ये क्या है, six multiply by five plus three multiply by three, तो आया ना छः पंजे तीस धन तीन तिया नौ, आया थर्टी नाइन। ये थर्टी नाइन सॉल्व हुआ, ठीक। वैसे आप देखिए सेवन फाइव जा, ये वाला करेंगे हम, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव प्लस फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन और थर्टी फाइव के मिलके फिफ्टी वन आया आंसर, ये फिफ्टी वन आ गया। तो वैसे ही हम इसका भी करेंगे, फाइव फाइव जा, यहाँ पे करेंगे फाइव मल्टीप्लाई बाई फाइव बराबर ट्वेंटी फाइव और थ्री फोर जा थ्री मल्टीप्लाई बाई फोर बराबर ट्वेल्व, तो कितना हुआ, सेवन थ्री थर्टी सेवन। तो सेवेंटी वन का जो राइट आंसर रहेगा वो सी थर्टी सेवन। आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर आपको समझ में आ गया तो आप कमेंट सेक्शन में यस लिखेंगे, ठीक है। आपको अगर सेवेंटी वाला क्वेश्चन आ गया है तो, जिससे कि मुझे ये पता लगे कि आप समझ रहे हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू देख लेते हैं। थ्री है, फोर है, एट है और बीच में फोर्टी एट है, फाइव है, सेवन है और बीच में टू है। तो अब क्या होगा, ये कैसे आया, फोर्टी एट कैसे आ रहा है, तो आप देखिए three multiply by four multiply by eight upon two, चार तिया बारह अठा, चार तिया या दूसरे ढंग से कर लेते हैं इसको। ये अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फोर, ठीक है। ये वन टू टू दो से भाग देंगे तो चार चौको सोलह तिया अड़तालीस आया ना फोर्टी एट। हम इसको काट के और भी सरल कर सकते हैं, ठीक है। तो वैसे ही इसमें भी आएगा five multiply by seven multiply by two upon two, तो टू से टू कटा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। तो इसका जो सेवेंटी टू का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी। आपको समझ में आ गया ना। ये देख लीजिए, three multiply by four multiply by eight upon two, two one जा टू और टू फोर जा एट, थ्री फोर जा ट्वेल्व और ट्वेल्व फोर जा बारह चौको अड़तालीस, ये आया, ठीक है। तो वैसे ही क्या आएगा, five multiply by seven multiply by two upon two, two से टू कटा, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, ये आया राइट आंसर, यानी यहाँ पे थर्टी फाइव होगा, ठीक है। चलिए आपको ये समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में आप ये जो त्रिभुज बना रखे हैं इन पे नहीं जाएंगे, आप सिर्फ बाहर बाहर का देख लेंगे, उन पे गौर करेंगे कि बाहर बाहर का कैसे करके हुआ, ठीक है। तो बाहर का कैसे हुआ, टू मल्टीप्लाई बाई थ्री, ठीक, समझ रहे हैं, और divided by two, two three जा सिक्स और प्लस टू, क्योंकि हमको कहाँ की संख्या बतानी, यहाँ पे टू थ्री थ्री, ये ये कैसे आया, फोर फाइव टेन कैसे आया, तो सिक्स सेवन, तो यहाँ पे कैसे आएगा, ठीक है। इस पे ध्यान रखिए, मैंने सीधे ही आंसर बताने शुरू कर दिया था। टू थ्री जा सिक्स ठीक है, ये एक संख्या क्यों आएगी, सिक्स अपॉन टू, तो थ्री वन जा, सॉरी टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स, तो आया थ्री, ये आ गई ये संख्या। अब इस वाले का देख लेते हैं, four multiply by five upon two, four five जा ट्वेंटी अपॉन टू, टू वन जा टू, दो एकम दो और दो दशांकी बीस, तो आया बीस। ठीक है, आया दस ना, ये देखिए ये टेन आया यहाँ पे। अब इसको देखेंगे, six multiply by seven upon two, ठीक है, तो आ, क्या आता है आप इसको कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ठीक है, वैसे तो आपको आ ही गया ये सात छके बयालीस, फोर्टी टू और फोर्टी टू का टू ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे क्या आएगा ट्वेंटी वन। ठीक है, तो इसको सेवेंटी थ्री का जो राइट आंसर होगा वो होगा ट्वेंटी वन। यानी मैं आपको होमवर्क दे रहा था लेकिन मैंने ही बता दिया। ठीक है, अगर आपको आ रहा है प्रश्न संख्या सेवेंटी थ्री भी आ गया तो आप उसके लिए भी यस लिखेंगे, सेवेंटी थ्री यस लिखेंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर देख लेते हैं। यहाँ पे थ्री सॉरी नाइन है, सेवनटीन है, थर्टी थ्री है, तो यहाँ पे क्या आएगा। ठीक है, आंसर में sixty, sixty eight, fifty five, sixty five दे रखा है। अगर आपने गौर से देख लिया होगा तो आपको पैटर्न समझ में आ गया हो। तो नाइन का सेवनटीन से क्या संबंध है, nine multiply by two minus one, nine two जा एटीन और माइनस वन सेवनटीन, आया सेवनटीन। थर्टी थ्री कैसे आया, seventeen multiply by two minus one, तो सेवनटीन टू जा थर्टी फोर माइनस वन आया थर्टी थ्री। अब यहाँ पे क्या आएगा, thirty three multiply by two minus one, thirty three two जा sixty six minus one sixty five, D वाला राइट आंसर रहेगा। समझ में आ गया। चलिए सेवेंटी फाइव देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देख लेते हैं। इसमें क्या है, twenty seven nine two one, thirty five seven three two, thirty six four four, और यहाँ पे क्या आएगा। ठीक है, तो पहले आप इनका पैटर्न देख लीजिए, ये पैटर्न देख लीजिए कि आखिर ये ट्वेंटी सेवन कैसे आ रहा है। ठीक है, अगर आपको ये पता लग जाए कि ये ट्वेंटी सेवन क्यों आया तो बाकी ये आ जाएंगे। ठीक है, तो ये देख लीजिए, यहाँ पे नाइन को लेते हैं, नाइन और two plus one three, nine multiply by two plus one, तो क्या होगा, इन दोनों को पहले हम जोड़ लेंगे, ठीक है। डी मास में वैसे ऐसे नहीं होता, लेकिन यहाँ पे हम इन दोनों को जोड़ेंगे, ठीक है। टू प्लस वन इनको जोड़ेंगे, तीन, दो एक तीन, और नौ से गुणा कर देंगे, नौ तिया सत्ताईस, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, आया। यहाँ पे थ्री और टू को जोड़ेंगे, फाइव और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव आया। अब यहाँ पे ऐसी कौन सी संख्या है कि जो थर्टी सिक्स आ जाए? आपने कर लिया है, मैं समझ गया हूँ कि आपने अनुमान लगा लिया है या आपने अपनी रफ कॉपी में कर लिया है कि जो राइट आंसर होगा वो होगा सी। यहाँ पे क्या आएगा? फाइव, फाइव प्लस फोर नाइन और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, ठीक है, आया ना आपका भी। चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आपका ये प्रश्न भी आपको समझ में आ गया, आप परीक्षा में भी इसको बहुत अच्छे से करने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब स्टार वाला कर लेते हैं। यहाँ पे फाइव है, ट्वेल्व है, थर्टी सिक्स है, वन हंड्रेड टेन है, टू हंड्रेड ट्वेंटी टू है। तो यहाँ पे क्या आएगा, ठीक है, तो पैटर्न क्या बन रहा है, आपने समझ में आया आपको कि पैटर्न कैसे बन रहा है। तो यहाँ पे बनना है five multiply by two plus two, पाँच दूना दस धन दो बारह, ठीक है, आ गया बारह, ट्वेल्व आ गया, देख लिया। अब ट्वेंटी सिक्स कैसे आया, twelve multiply by two plus two, बारह दूना चौबीस और धन दो छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स आया, ठीक है। अब twenty six multiply by two plus two, तो सेवेंटी सिक्स का अब आपने अनुमान लगा लिया है या आपने अपने उसमें कैलकुलेशन कर लिया है कि सेवेंटी सिक्स का जो राइट आंसर है वो रहने वाला है ए, ठीक है। छब्बीस दूना बावन और धन दो चौवन, ठीक है, फिफ्टी फोर, यह आया राइट आंसर। अब वन कुछ के दिमाग में आ रहा होगा, कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि वन हंड्रेड टेन कैसा आया। अब देख लीजिए, यहाँ पे अगर हमने इसको फिफ्टी फोर लिख दिया, चौवन गुणा गया दो धन दो करो, ठीक है, दो चौको आठ और दो पंजे दस, एक सौ आठ धन दो आया एक सौ दस। वैसे एक सौ दस गुणा गया दो, दो सौ बीस धन दो, दो सौ बाईस, ठीक है। तो चलिए ये भी आपको समझ में आ गया, आपके सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गए। चलिए अब ये निश्चित नेक्स्ट वाला आकृति वाला है, आपको पूरा क्वेश्चन दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे त्रिभुज है, फिर आयत है, फिर पंचभुज है, फिर पंचभुज है, त्रिभुज है, आयत है। तो यहाँ पे पंचभुज है, आयत है तो मिसिंग क्या है, त्रिभुज नहीं है। ये तो बड़ा सरल से था, डी इसका राइट आंसर है। ठीक है, इस क्योंकि सब में यही पैटर्न रिपीट हो रहे हैं ना, लगातार रिपीट हो रहे हैं प्रत्येक लाइन में, इधर उधर चल जा रहे हो लेकिन चीज़ें वही रिपीट हो रही, तो सिर्फ इसमें त्रिभुज ही मिसिंग है। तो आपको ये समझ में आ गया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं, 78। क्वेश्चन नंबर 78 में ये एरो ऐसे थे, फिर ऐसे हुए, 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 तो यहाँ पे कौन सा एरो आएगा? तो 78 का जो राइट आंसर रहने वाला है वो होगा बी। ठीक है, आप शुरू की लाइन से इस लाइन को कंपैरिजन करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, बीच की लाइन आप इग्नोर कर सकते हैं। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 79 देख लेते हैं। निम्नलिखित श्रृंखला में ऐसे कितने सात हैं जिनके ठीक पहले छः लेकिन ठीक बाद चार नहीं है? तो ये आप स्वयं गिने। ठीक है, बहुत सरल सा क्वेश्चन है, ये आप आराम से कर सकते हैं, इसलिए मैंने इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं दिया है। आप इसको स्वयं इसमें क्योंकि गिनती करनी है, आपको सात ढूंढने हैं जिनके ठीक पहले छः है लेकिन ठीक बाद चार ना हो। मैं आपको इसका सीधा सीधा आंसर बता देता हूँ क्योंकि ये सिर्फ गिनने वाला है। तो 79 का जो राइट आंसर होगा वो होगा बी, दो है यहाँ से। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर 80 देख लेते हैं। ये पूरा नहीं दिख रहा शायद आपको, हाँ अब आई थिंक पूरा दिख रहा है। निम्नलिखित श्रृंखला में ऐसे कितने पांच हैं जिनके पहले तीन या चार है लेकिन ठीक बाद आठ या नौ नहीं है। ठीक, तो ऐसे कितने हैं ये भी आपको इसमें से आप गिनती करें। तो 80 का जो राइट आंसर है वो है सी। ठीक है, इनमें कोई ट्रिक्स नहीं है, आपको गिनना ही पड़ेगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर 81 हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 81, संख्या three two one four six five eight nine seven में कितने कितने अंकों की स्थिति समान रहेगी अगर उनको आरोही क्रम में व्यवस्थित किया कर दिया जाता है, यानी one two three four five six seven eight और नाइन कर दे तो कितनों की संख्या बिल्कुल सेम रहेगी, जैसे एस इसके बराबर ही रहेगी, समान रहेगी। तो 81 का जो राइट आंसर है वो होगा सी। आप करके देखें। ठीक है, जो इजी क्वेश्चन है मैंने उनका सॉल्यूशन नहीं दिया क्योंकि वो आपको आ रहे हैं। निम्नलिखित संख्याओं से दो अंकों की संख्या में कितने संयोजन बनाए जा सकते हैं जिनमें आठ अंक हो। ठीक है, इनसे कितने संयोजन बनाए जा सकते हैं, आप इसको रफ कॉपी में करेंगे। मैं आंसर आपको बता देता हूं, सी इलेवन, ग्यारह बना सकते हैं आप।
क्वेश्चन नंबर 83 है, ये भी आपके लिए आसानी रहेगा। 100 से 1000 तक की संख्याओं में एक दहाई के स्थान पर कितनी बार आएगा? ठीक है, यानी दहाई के अंक में कितनी बार एक आएगा। ठीक है, आप गिनिए, 101 से शुरू कीजिए और 1000 तक गिनते रहिए, तो कितने, कितनी बार आएगा? 83 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, 90 बार आएगा, 90 बार ऐसा होगा। क्वेश्चन नंबर 84, आठ बज के चालीस मिनट पर घड़ी की सुइयों के मध्य कितने डिग्री का कोण बनता है? अब आप अपनी रफ कॉपी में डायग्राम बनाइए, ठीक है, उसमें 9 बजाइए और नौ बज के चालीस मिनट, अब कितने डिग्री का डायग्राम बनना है, ठीक है, उनके बीच में कितने डिग्री का डायग्राम बनना है। तो 84 का आप इसको चांदा और पटरी और प्रकार की सहायता से या चांदे की सहायता से आप इसको बनाएंगे और फिर आप नापेंगे। तो 84 का जो राइट आंसर है वो रहेगा डी, 50 अंश का कोण बनेगा। ठीक है, ये दर्पण वाला है एक क्वेश्चन। एक घड़ी दर्पण में पाँच बज के चालीस का समय प्रदर्शित करती है, तो सही समय क्या होगा? ठीक है, आपको शीशे में आपको पता है ना कि वहाँ उल्टा दिखता है, तो उस समय सही समय क्या रहा होगा? तो 85 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, छः बज के बीस मिनट हो रहे होंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 86, नीचे दी गई आकृति में कितने आयत हैं? ठीक है, आप इनको गिनेंगे। ठीक है, पहले इस डायग्राम को अपनी कॉपी में बनाइए। ठीक है, इस पूरे डायग्राम को अपनी कॉपी में बनाइए और फिर गिनिए। ठीक है, और कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे कि कितने आयत हैं। ठीक है, क्या इसमें 16 आयत हैं या इसमें 18 आयत हैं? ये दो क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। ठीक है, आप इसको उसमें बताएंगे। ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपके आयत कितने हैं। आप क्वेश्चन संख्या 86 लिखेंगे, ट्रायंगल लिखेंगे, सॉरी रेक्टेंगल लिखेंगे और आयत की संख्या बताएंगे कि 16 है या 18 है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 87 से 89 तक कर लेते हैं। 5 लड़कियां फोटो खिंचवाने के लिए एक बेंच पर बैठी हैं। सीमा रानी के बाईं ओर है और बिंदु के दाईं ओर है। ये देख लीजिए, ये लंबा सा क्वेश्चन है, इसलिए आपको निर्देश बहुत अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, दाईं ओर है मेरी, मैरी रानी के दाईं ओर है, रीता रानी और मैरी के ठीक बीच में बैठी है। ठीक है, अब ये तो निर्देश हो गए, इसको आप अगर एक बार में समझ में नहीं आया तो दो तीन बार इसको अवश्य पढ़िए। जो डायरेक्शन है उनको हमेशा दो तीन बार पढ़िए, क्योंकि इनके लिए, इसके लिए इतने सारे क्वेश्चन प्रभावित होंगे। ठीक है, अब प्रश्न देख लेते हैं। 87 का, रीता के ठीक दाईं ओर कौन बैठा है? तो 87 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, मैरी। ठीक है, कौन बैठा है? मैरी बैठी है। क्वेश्चन नंबर 88, दाईं ओर, सॉरी ये अब ठीक है, दाईं ओर, ये पीछे वाले क्वेश्चन का आ गया था एक्चुअली। ये देखिए हमने कहा था ना कि रीता के ठीक दाईं ओर कौन बैठा है, तो 87 का मैंने आपको राइट आंसर बता लिया था, बी है। ठीक है, तो ये वाला टिक वहाँ नीचे तक पहुँच गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 88 देख लेते हैं। दाईं ओर द्वितीय स्थान पर कौन बैठा है, तो 88 का जो राइट आंसर रहेगा ए, रीता। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 89, बेंच के ठीक बीच में कौन बैठी है, तो 89 का जो राइट आंसर रहेगा वो होगा ए। आप इसको डायग्राम बना सकते हैं, पहले सबको बैठा दो कि कौन कौन कैसे बैठा है। ठीक है, आप अगर इसका डायग्राम बना देंगे तो आपको ये बहुत आसानी से ऐसे प्रश्न सॉल्व करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 90 देख लेते हैं। ये मिरर वाला है। नीचे दिए गए चार विकल्पों में से आकृति का जल प्रतिबिंब, सॉरी मिरर वाला नहीं, जल प्रतिबिंब है। ठीक है, आप जल प्रतिबिंब में थोड़ी सी ध्यान रखेंगे, मिरर वाले में और जल प्रतिबिंब में थोड़ा थोड़ा ही अंतर होता है। ठीक है, जल प्रतिबिंब मिरर वाले में मिरर यहाँ लगा होगा तो उल्टा दिखेगा, और जल प्रतिबिंब में क्या रहेगा, अगर मकान बना रखा है, माना बात ये एक मकान है, इस पे एक झंडा है, सॉरी मंदिर है या इस पे एक झंडा है, ठीक है, तो झंडा सबसे नीचे दिखाई देगा। यहाँ पे अगर पानी है तो झंडा सबसे नीचे होगा और ये वाला हिस्सा सबसे ऊपर रहेगा, दिखेगा पानी में। ठीक है, तो इस बात का अवश्य ध्यान रखें। तो यहाँ पे जो ये वृत्त है, ये जो, हाँ, ये जो वृत्त है ये नीचे रहेगा, तो सब में नीचे ही है, ठीक हो गया। ये जो ये है ये ऊपर की ओर रहेगा। सिर्फ आपको क्या देखना है, ये वाला हिस्सा जो एक आ, वर्ग है और उसमें आधी आधे में क्या है, शैडो है, आधा काला और आधा सफ़ेद है। ठीक है, तो इसका जो अब आप इसको देखेंगे, मैंने आपको बता दिया कि कैसे करके उसका दिखेगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा 90 का ये रहेगा सी। ठीक है, 90 का सी राइट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर, ये मिरर वाले, ये जल वाला हो गया, अब मिरर वाले हैं 91 से 93 के लिए है। नीचे दी गई चार विकल्पों में से दी गई आकृति का दर्पण प्रतिबिंब चुनें। अब आपको ये तो जल प्रतिबिंब था, अब ये दर्पण प्रतिबिंब है। दर्पण वाले थोड़े से अपेक्षाकृत सरल रहते हैं, जल वाले भी सरल ही रहते हैं। तो ये कैसे दिखेगा, स्वाभाविक बात है, मिरर में देख रहे हैं तो ये इधर को है तो सबसे पहले ये दिखेगा, तो इसका जो राइट आंसर है बी। ठीक है, 91 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी।
92 का जो देख लेते हैं, 92 V E R B A L, तो सबसे पहले यहाँ पे मिरर होगा तो ये एल कैसे दिखेगा, ऐसे, ठीक है। बाकी ये बी, सॉरी ए ऐसा और बी उल्टा दिखेगा, ठीक है। तो ऐसा इसमें सिर्फ एक ही है, तो डी क्या होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। ऐसा कभी नहीं दिखेगा, एल ऐसा कभी नहीं दिखेगा। आप अपने घर के जो दर्पण है, आपका मिरर है, आप उसमें देख सकते हैं। अगर आप एल को ऐसे दिखाएंगे उसमें तो वो हमेशा ऐसे को दिखेगा, ठीक है। तो डी क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर हम 93 देख लेते हैं, आपको दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, ठीक है, आपको ये प्रश्न दिख रहा है, ठीक है। मैं साफ कर लेता हूँ, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ इसको, हाँ अब ठीक है। नहीं, ये प्रश्न आकृति है, ठीक है, इनमें से उत्तर आकृति दर्पण में कैसी दिख रही होगी, तो 93 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी। यहाँ पे ये ऐसे करके गोला जैसा है ना, ठीक है, ये ऐसे बन रखा है तो उधर से भी ऐसे ही होगा, ठीक है, तो इसका डी राइट आंसर रहेगा, ठीक है। फिर ये तीर का निशान इधर को है तो दर्पण में ये इधर को रहने वाला है ऐसे, ठीक है, तो 93 का डी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 94, एक क्वेश्चन ये प्रत्येक साल ये आता है डाइस वाला कि दिए में दिए गए पासे जो डाइस है जिससे आप लूडो वगैरह खेलते हैं, तो डाइस में उसको बड़े ध्यान से देखना, उससे क्वेश्चन बनते हैं। 3 के विपरीत तल में कौन सी संख्या होगी, ठीक है, तो 3 का जो 3 है उसका विपरीत तल क्या होगा। अब यहाँ पे जो विकल्प है हमारे पास 2 है, 3 है, 4 है, 6 है। 3 तो नहीं होगा, 3 के विपरीत तल में 3 तो आ ही नहीं सकता, तो ये तो नहीं होगा, बी तो हो गया। अब 3 के ठीक ऊपर 6 है तो 6 भी नहीं होगा, ठीक है। अब 3 के ठीक ऊपर 2 है, दिख रहा है हमको साफ साफ, तो 2 भी नहीं होगा, तो क्या होगा, सी इसका राइट आंसर होगा। आप वहाँ भी ऐसे ही करेंगे, इसमें घबराएंगे नहीं, आप एक एक करके देखेंगे कि जितने आपको विकल्प दे रखे हैं वो कैसे दिख रहे हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, 3 के ठीक उल्टे में 4 होगा। क्वेश्चन नंबर 95 हम देख लेते हैं। ये वंदना की माता, वंदना की माता उसके भाई से दोगुना अधिक आयु की है। जो वंदना की माता दोगुनी अधिक आयु की है। वंदना अपने भाई से 5 वर्ष छोटी है, किंतु अपनी बहन से 3 साल अधिक आयु की है। यदि उसकी बहन 12 वर्ष की है तो उसकी माता की आयु कितनी है। यहाँ पे बहन की दे रखी तो आपको माता की आयु निकालनी, उसकी मदर की एज निकालनी है। तो 95 का जो राइट आंसर रहने वाला है वो तो है डी, ठीक है। अब डी कैसे आया, चलिए हम डिटेल solution देखते हैं इसका, ठीक है। मैंने यहाँ पे आपके लिए डिटेल solution दे रखा है, आपको पूरा दिख रहा है क्या? हाँ दिख रहा होगा।
नहीं पूरा नहीं दिख पा रहा है आपको, क्या आप दिख रहा है? हाँ आप दिख रहा है। तो माना वंदना की भाई की आयु क्या है, एक्स है। वंदना की माता की आयु एक्स टू एक्स। वंदना के भाई से छोटी है, वंदना भाई से कितनी छोटी है, पाँच वर्ष छोटी है, तो एक्स माइनस फाइव। वंदना बहन से तीन वर्ष बड़ी है, तो x minus five minus three equal to, अथवा बहन की आयु क्या होगी, हम बहन की आयु निकालेंगे तो एक्स माइनस एट। यदि बहन की आयु बारह वर्ष है तो एक्स माइनस एट इक्वल बराबर बारह, तो एक्स बराबर क्या होगा, बीस, और माता की आयु क्या होगी, उससे दुगनी है, तो ये क्या होगी, बीस दुना चालीस। ठीक है, बहन की आयु बारह साल, वंदना की आयु बीस साल, क्योंकि वो आठ साल छोटी है, ठीक है, तो ये चालीस साल ये निकल गया। अगर आपको समझ में नहीं आए तो एक बार आप पुनः देख लेंगे इसको, वीडियो पॉज करके देखेंगे, अपनी कॉपी में नोट करेंगे और फिर समझने की कोशिश करेंगे। नहीं आएगा तो आप फिर से देखें, ठीक है, और फिर भी नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें, हम मैं ऐसे ऐसे ही प्रश्नों का एक एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 96 देख लेते हैं। पश्चिम, उत्तर पूर्व, दक्षिण। यदि पश्चिम का जो उत्तर पूर्व से जो संबंध है, वेस्ट का जो नॉर्थ ईस्ट से संबंध है, तो साउथ का किससे संबंध होगा? तो 96 का जो राइट आंसर रहेगा वो होगा ए, ठीक है, उत्तर पश्चिम से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 97 से 99 तक के लिए जो निर्देश है, निम्नलिखित आरेख का अध्ययन कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपको ऐसे आरेखों का बहुत अच्छे से करना है। जो वृत्त दिखा रहा है वो क्या है, शिक्षित महिलाएं हैं। जो त्रिभुज है गांव की महिलाएं हैं, और जो वर्ग है वो बेरोजगार महिलाएं। यहाँ पे भी लिखा है उपरोक्त आकृति में त्रिभुज गांव की महिलाओं को दर्शाता है, वर्ग बेरोजगार महिलाओं को दर्शाता है और वृत्त शिक्षित महिलाओं को दर्शाता है। ठीक है, जो ट्रायंगल है वो क्या करता है, वीमेन इन विलेज दिखाता है, स्क्वायर अनएम्प्लॉय अनएम्प्लॉयड वीमेन दिखाता है, और जो सर्किल है वो एजुकेटेड वीमेन दिखाता है। ठीक है, अब इस पे प्रश्न क्या क्या बनते हैं आप उसको ध्यान से देखेंगे, ठीक है, और ध्यान से समझ लेंगे। गांव में शिक्षित रोजगार प्राप्त महिलाओं को किस अक्षर द्वारा प्रदर्शित किया गया है? तो 97 का जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, जी द्वारा। क्या जी द्वारा प्रदर्शित किया गया है, देख लेते हैं। ठीक है, तो ये देख लीजिए, जो जी है वो कैसी है, एजुकेटेड वुमेन है, शिक्षित महिलाएं हैं, और साथ में गांव की महिलाएं भी हैं। ठीक है, तो ये जी इसका राइट आंसर है, जो शिक्षित हैं और रोजगार प्राप्त हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर 98 देख लेते हैं। अक्षर डी क्या प्रदर्शित करता है? गांव की, गांव में शिक्षित महिलाएं, गांव में बेरोजगार महिलाएं जो शिक्षित नहीं हैं, शिक्षित बेरोजगार महिलाएं, शिक्षित रोजगार प्राप्त महिलाएं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी। ठीक है, तो डी क्या प्रदर्शित करता है देख लेते हैं। डी प्रदर्शित, ये देख लीजिए, डी ये है, तो वो ट्रायंगल के अंदर है, तो ट्रायंगल में गांव की महिलाएं हैं वो, और स्क्वायर के अंडर भी आ रहा है, तो कैसी महिलाएं हैं वो? बेरोजगार महिलाएं, गांव की बेरोजगार महिलाएं हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 99 देख लेते हैं। गांव में शिक्षित बेरोजगार महिलाओं को दर्शाता है, तो 99 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी, ई दर्शाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 100, ये हमारा आज का अंतिम प्रश्न रहने वाला है। शिरीष आशुतोष से लंबा है, राजू चारू से लंबा है, लेकिन बाला से छोटा है। आशुतोष चारू से छोटा है, चारू शिरीष से लंबा है, तो कौन सबसे लंबा होगा? सबसे पहले हम क्या करते हैं, शिरीष को एस मान लेते हैं, आशुतोष को ए, राजू को आर, चारू को सी, बाला को बी मान लेते हैं, तो तब हमारे लिए ये आसानी हो जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहले आप देखिए कि ये इनका अगर हम पैटर्न बनाने की कोशिश करेंगे तो ये कैसा होगा। आशुतोष शिरीष, आशुतोष शिरीष आशुतोष से, शिरीष आशुतोष से लंबा है, तो शिरीष आशुतोष, फिर चारू से लंबा है, चारू राजू से लंबा है, नहीं सॉरी राजू चारू से लंबा है, तो आर, ठीक है, लेकिन बाला से छोटा है, तो ये हो गया। ठीक है, तो A S C R B ये हो गया। अब ये क्या है कि कौन सबसे लंबा है, तो बी सबसे लंबा है, यानी बाला सबसे लंबा है। ठीक है, आपको समझ में आ गया। आप जब भी ये करें तो ऐसे ही पैटर्न बनाएं, ठीक है, इससे आपको आसानी हो जाएगी। ठीक, तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी। ठीक है, बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। तो डियर स्टूडेंट, ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा, आपके कितने मार्क्स, मार्क्स आए, आप ये कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अवश्य चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम ऐसे महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहते हैं जो कि आपके करियर में बहुत ही सहायक सिद्ध हो सकते हैं। ठीक, आप अपने दोस्तों से भी इसको, इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप व्हाट्सएप, फेसबुक अगर आदि प्लेटफॉर्म पे भी आप हैं तो वहाँ पे भी आप इस वीडियो का लिंक को शेयर कर सकते हैं, जिससे कि अन्य जो छात्र हैं, आपके फ्रेंड हैं, उनकी भी सहायता हो जाए। ठीक है, आपको आपकी परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपकी परीक्षा बहुत अच्छी हो, आप इस छात्रवृत्ति को अवश्य प्राप्त करें। धन्यवाद।